साथ संगत जी प्यार से कहना धान नहींकार जी एक अगर कोई मनुश्य वाले कार्य करेगा तो ही वो जीवन असल माइने में सफल है नहीं तो एक वही बात हो जाती है कि अगर कोई कार्य हमारे लिए जिम्मेवारी बने कि हमें इस कार्य को ऐसे करना है और हम वो नहीं कर पाते तो बात वही होती है वो एक fail की बात होती है कि हम ये काम अर्समर्थ रहे करने में हमारा एक failure का tag साथ लग गया उस कार्य के साथ तो वही कि कैसे एक चाहे मानव के शरीर में है तो भी हम अगर कार्य जब तक मनुष्य वाले ना करें जैसे किसी चिडिया को नहीं कहा जाता कि चिडिया वाले कार्य करो या फिर एक चिडिया को अगर चिडिया लगना है तो बस क्राइटीरिया यही है कि उसकी पंक होने चाहिए वो उसका आकार एक तरह का होना चाहिए वो उसकी चोंच से वो उस तरह आवाज निकाले या घोसला बनाए या कुछ characteristics या attributes हम लगा देते हैं कि एक definition बन गई एक चिडिया कैसे है और किसी भी एक जो बात होती है कि मनुष्यों के इलाबा प्रकृती में कुछ भी देखने तो वो हमें देखना नहीं परता कि घोड़ा घोड़ा नहीं लग रहा या पेड़ पेड़ नहीं लग रहा कुछ भी ऐसे चीज हो तो सिरफ एक मनुष्यों के साथ ही वो बात बनती है कि आकार तो चाहे एक मनुश्य वाला है पर करम वो मनुश्य वाले नहीं क्योंकि जब मनुश्य हैं तो मन में एक प्यार की भाबना होनी चाहिए ये अपना असली रूप ये निजगर इस निरंकार परम पिता की परमात्मा की पहचान के लिए जो लक्ष लेकर ये मनुश्य योनी मिली है तो अगर वही नहीं है तो मनुश्य मनुश्य नहीं है हाँ जी ए मानो तू मानो बंजा कहते बारम बार क्यों तो ये मेसेज सदियों सदियों से चाहे सत्युग हो द्वापर हो त्रेता हो और अब कल्युक कभी जो ये लेग चल रही है या फिर कई जो ये भी कहें कि चलो हिस्ट्री को एक साइड रखके देखें अपनी परसनल लाइफ में भी देखें तो फिर ये बार-बार संदेश ही क्यों देना पड़ रहा है कि अप मनुश्य हो तो मनुश्य वाले करम करो ये एक रिमाइंडर की तोर पे इतने बार-बार क्यों करा जा रहा है जैसे एक हमारा अलाम क्लोक होता है हमें उठना होता है तो वो हम जानते हैं कि हमने उठना है फिर भी क्यों ये ऐसा की अलाम बचता है और हम उसको वापस वो पांच मिनट के डिले पे डाल देते हैं और फिर सो जाते हैं फिर वसनुस करता है और हम फिर से उसको और डिले पे डाल देते हैं तो ये जागने की अवस्ता ये मनुश्य को मनुश्य बनने का संदेश तो वल्यों, पीर, पेंगंबरों ने, सद्गुरों ने बहुत समय से ही देते चलते आ रहे हैं पर हम ही उस रूप में सोते जा रहे हैं और कान में वो आवास पढ़ने के बाविजूद भी नहीं उठते तो आज ही क्या हमारा उस तरह एक जीवन का उदेश है अगर हमको फुल पोटेंशल में उसको जीना है तो बात वही है कि जो एक हमसे एक मानव की तरह एkspektेशन है हमें वो एक्सकेशन को कैसे पूरे करना है और ना कि बस सिरफ पूरा करना है उसको अपनी जिंदगी को किस तरह घुब सूरत बनाया जाए कि एक तो हो गया basic criteria कि एक मनुश्य होतो जो भी ये मानवी एगोण ये human values है और एक हो गया कि उन पर जीते हुए जो एक अपने आप की अपने अंदर से एक और महेख हमारी निकलेगी वो सब के नाथ तक पहुँचेगी तो वही बात कि एक करम की जिम्मेवारी जो हम पर है वो तो करनी ही है पर एक वो जो extra effort होता है कि एक going one step further वाली बात होती है तो सिरफ एक लकीर के फकीर की तरह वहां तक नहीं रहना अपने आप से और भी जितना बन पड़े जितना और हम contribute किसी माहिने में भी कर पाएं कि अपनी जिन्दगी में किसी और की जिन्दगी में वो खुश्बू वो असर जरूर छोड़े है हैं जी अपना अपना धर्म निभाते पशू परिंदे सारे हैं तो वहीं बात कि जिसकी जो एक lifestyle है जो एक कारे करने के लिए परमात्मा ने अपनी प्रकृती में जो भी चीज डाली हो कि चाहे जानवर हो चाहे पंची हो चाहे कोई भी ये काइनात की ये कुद्रत की चीज ले ले पानी का स्वभाव ले ले नीचे को बहना या फिर सर्दी में जमना या कुछ भी चीज हो पेडों का देखें की बारिशों में हर्याली और पज़ड में ज़ड़ना तो ये सब का जो अपना एक नीचर कह सकते हैं एक ये नियम में बंधे होए ये नरंकार की आग्या में रहते वे जो जो कार्य थे उनके गुणों में वो सब तो वैसे ही सब कुछ करते जा रहे हैं पर वही बात ये सारी इंडिकेशन ये सारे एक्जामपल इस शबद में बार बार उसी की लाइन को स्ट्रेस करने के लिए आ रहे हैं कि ये एक कंपारिटिव एक कंपारिसन करने के लिए कि एक तरफ जहां मुनुश्य जो सबसे उच्छे योनी माना गया है और उसके कंपा प्रारेजन में जो बाकी योनिया है तो भी इस माईने में तो वो सब जादा श्रिष्ट हो गई कि वो सारा अपना कार्यों जैसा करना है वैसा ही कर रहे हैं और हम इस योनि में जो आएं हैंगे अफसर लेके कि ये इंदरंकार की पहचान कर सकें तो हम उसको असमर्थ कहीं न कहीं हो जाते हैं सिरफ ये बात हो नहीं है कि ग्यान लेने तक की जर्णी नहीं है ये ये वो भी लिया जाए कि हम अगर ग्यान ले चुके हैं तो भी क्या हम बन गए सही माइने में मिनुष्य या अभी भी हमारे जीवन में वही अंदकार है वही एहंकार है वही लालच है या कोई भी ऐसी बुरी बात हो तो उसी पे हमको अपने आप पे काम करना है कि सारे रस्ते तो हमारे सामने हैं और सही गलत की हमारे पास ये बुद्धी भी है ये चेतनता भी है तो हमने क्या अपनी जिंदगी में कंकर उठाने हैं कांटे उठाने हैं या अच्छे गुणों फूल समान जो बात है वो लेना है हांजी अपने ही नियम पर चलते सूरत चंदा तारे हैं तो ये जो सूरत चांद से तारे सिलेस्टियल बोडी या कोई भी धर्ती के उपर भी जो भी चीज है वो सबका एक वही बात जो नियम बना हुआ है जिस तरह एक फंक्शनालिटी रखी है एक लाइफ स्पैन अगर किसी एक भी चीज का है अगर हम एक बाजार से कुछ खाने की पदारत भी लेते हैं तो उसमें भी वो एक कुकिंग के लिए उसकी रेसिपी होगी एक उसकी date of manufacturing और एक expiry date भी होगी तो ये जो लाइफ स्पैन में उसको इस्तमाल कैसे करना है हमें खाना है उसको तो उसको बनाना कैसा है उन्होंने वो भी लिखा होता है कि इसको फ्रिज में रखना है या फ्रिज में नहीं रखना तो ऐसी चीजों में भी अगर हम देखें तो हर चीज में ये जो भी इन पर मात्मा की बनाई चीज है तो उस पे भी और जो man made things भी कहले चाहे उन में भी ये जो नियम है ये गुण है जो काईदा है कि किस तरह एक functional एक चीज को करना है ताकि उस चीज से लाग हो तो वो जो है सब अपनी तरह अपना काम ठीक से कर रहे हैं बस एक हम मनुश्य ही हैं जो कहीं न कहीं वो चूक बार बार कर जाते हैं ये जानते हुए कि कड़वे वचन निकालने से हम किसी के मन को ठेज पहुँचाएंगे अपने दिल को भी जलाएंगे फिर भी अगर ऐसी को इस्तिती आती है जहां दूसरे को हम छोटा महसूस करवा सकें तो हम वो मौका नहीं छोडते हैं तो ऐसा अगर इसी रस्ते पे चलेंगे तो डेफिनेटली वही बात कि एक हम मनुश्य होने का प्रमान ही नहीं दे रहे बाकी चीजें सब अपने तरह ठीक से उसी तरह कार्य कर रही हैं सिवाए मनुश्यों के हन जी एक मानो की जात है ऐसी जो जग में बदनाम है तो ये मनुश्य उस तरह ये बदनामी का तिलक क्यों सर पे लेके घुम रहा है ये क्यों उस तरह ये नाम आ रहा है कि कुछ ऐसा गलत कर रहे हैं मनुश्यों जो नहीं करना चाहिए या फिर कुछ ऐसी आदतों में एक इंसान बन जाता है कि चाहे अगर एक ऐसा ही एक्जामपल ले लें कि हम अगर कोई आज ड्राग एडिक्शन या नशे या कोई भी ऐसी बात का एक्जामपल लेते हुए चले कि हमें पता है वो चीज़ सेहत के लिए भी नहीं अच्छी हमारे मानस्तिक बैलेंस के लिए भी नहीं अच्छी पर फिर भी अगर वो किसी ने एक बार चख लिया तो उसका इतना आदी हो जाता है कि अपनी जिंदगी को वो नश्ट करने शुरू कर देता है तो वही बात की हमें कैसे अब यूटिलाइस करना है यह जो हमें जिंदगी मिली है इस नरनकार की दी हुई एक यह गिफ्ट की तरह जो जिंदगी है हम उससे क्या कर रहे हैं हम मनुष्यों वाले कारे कर रहे हैं या अपने पतन की और अपने आपको ले जाते चले आ रहे हैं कुछ बोलना ना पड़े हमारे करम बोलें और वो करम देखकर सभी ये बोलें कि ये मनुश्य इतना अच्छा है हमको भी ऐसा ही मनुश्य बनना है तो बात वही अब मनुश्य तन मिला ही है तो असली रूप में मनुश्य वाली जिंदगी को भी बिताएं साथ संगर जी प्या झाल झाल